नमस्कार, मैं राजकिशुर्विस्ट, डिस्केट मैथमेटिक्स की इस लेक्चर सीरीज में आज हम पोसिप्ट एन लेटिस सेखें आए इस लेक्चर के लर्निंग अबजेक्टिप्स देखते हैं सरबतम हम पार्शिल ओर्डर रेलेशन डिफाइन करना सीखेंगे फिर पोसेट अर्थात पार्शिली ओर्डर्ड सेट को सीखेंगे तथा इसे हासे डाइग्राम से कैसे रिप्रजेंट किया जाता है यह सीखेंगे पोसेट के डिफरेंट एलिमेंट्स निकालना सीखेंगे लीनियर तथा वेल ओर्डर्ड सेट डिफाइन करना सीखेंगे lattice क्या होता है तथा उसकी properties सीखेंगे अंत में विभन प्रकार के lattices देखेंगे partial order relation समझते हैं इसको समझने से पहले एक example लेते हैं यहाँ पर एक project के बहुत सारे steps दिये हुए है दो steps के बीच की line यह दिखाती है कि उपर वाला step नीचे वाले step के समाप्त होने के बाद ही प्रारम हो सकता है यह steps के बीच में एक ordering relation दिखाता है यहाँ पर हर एक step दूसरे से related नहीं है अतहा यह एक partial order relation है partial order का मतलब ही है कि जरूरी नहीं है कि हर कोई दो अगर आप यहाँ पर हमने steps लिये हैं या कोई element उसे आपका हैं कि वो आपस में related हो कोई relation R जो कि किसी set P में define किया गया हो partial order relation कहलाएगा यदि वह reflexive, anti-symmetric तथा transitive हो यहाँ जो symbol proceed का दिया गया है उसे हम partial order relation को दिखाने के लिए प्रियोग करेंगे set P partial order relation के साथ opposite कहलाता है यानि कि आप set और उसके साथ में जो relation आपने partial order relation लिया इन दोर को जब साथ भिल करके आप कहेंगे तो उसे आप opposite कहेंगे जब हम A precedes B लिखते हैं तो इस कार्थ यह है कि A order में B से पहले आता है या A, B के समान भी हो सकता है जब A is not equal to B होगा तो A का order B से पहले ही होगा कुछ examples लेते हैं यहाँ पर Z set of integers है उसके साथ relation जो हमने लिया है वह greater than equal to का relation लिया है यहाँ एक poset है अर्थाथ set of integers में यह relation आप लिया greater than equal to यहाँ reflexive, anti-symmetric चाथा transitive है जबकि दूसरा set आप लें Z और relation आप लें greater than तो यहाँ poset नहीं है क्योंकि greater than का relation reflexive नहीं है अब हम देखेंगे कि किसी poset को graphical कैसे represent करते हैं इस diagram को हासे diagram कहते हैं इसके लिए पहले हम किसी element का cover define करते हैं यदि P कोई poset हो तथा x, y P के elements हो तो y, x का cover कहलाएगा यदि y, x का immediate successor अर्थाथ y तथा x के बीच में कोई ऐसा z नहीं हो जो x का तो successor हो तथा y को precede करता हो हम, यदि हम कोई element तथा उसके cover का pair बना कर लिख दे हैं तो वह covering relation कहलाएगा हासे diagram बनाने के लिए हम हर एक element का cover निकालते हैं तथा cover को element से उपर रखते हुए 12 तथा 18 डूनू का cover है elements को उनके cover से मिलाने पर दिखाया गया figure हासे diagram को represent करता है अब हम किसी posit के विभिन elements को निकालना सीखेंगे यदि capital X एक posit हो तथा capital A उसका subset हो तो small A belongs to capital A least element कहलाएगा यदि small A capital A के सभी elements को proceed करता हो इसी तरह A greatest element कहलाएगा यदि capital A के सारे elements small A को proceed कर रहे हो एक example लेते हैं यहाँ पर एक subset 2, 3, 6 गर आप देखें इसका greatest element 6 है जबकि least element exist नहीं करता है minimal and maximal elements A minimal element कहलाएगा यदि capital A का कोई भी element small A को proceed ना करें इसी तरह A maximal element कहलाएगा यदि capital A के किसी भी element को A small A proceed ना करें फिर उसी example को देखते हैं तो subset 2, 3, 6 का maximal element 6 होगा जबकि minimal element 2 तथा 3 होगा यहाँ ध्यान दें यदि किसी set में least element exist करता है तो वही उसका minimal element होगा तथा greatest element exist करता है तो वही उसका maximal element होगा लेकिन यहाँ जरूरी नहीं है यदि minimal या maximal element exist करते होगा तो वहाँ least या greatest element ही होगे किसी set A के लिए small x lower bound कहलाएगा यदि small x A के सभी elements को proceed करता हो तथा small x upper bound कहलाएगा यदि capital A के सभी elements x को precede करते हों lower bound के set का greatest element greatest lower bound कहलाता है इसे GLB से भी आप denote कर सकते हैं तथा upper bounds के set का least element least upper bound कहलाता है इसे आप LUB से भी denote कर सकते हैं फिर उसी example को देखा है तो set 2, 3, 6 के लिए lower bound exist नहीं करते हैं अता greatest lower bound भी exist नहीं करेगा जबकि upper bounds 6, 12, 18 और 36 हैं अता least upper bound 6 होगा linearly ordered set किसी पोसेट के दो elements x तथा y comparable कहलाते हैं इंटेजर्स का set यदि आप relations में less than equal to का लें तो यह linear order या total order कहलाता है यहां पर हर दो integers आपस में comparable हैं कोई पोसेट well ordered set कहलाता है यदि वहां total ordering हो तथा उसके हर एक subset के लिए least element exist करता हो पोसिटिव इंटेजर्स का set less than equal to relation के साथ well ordered होगा क्योंकि इसमें कोई भी इदि आप इसका subset लें तो हर एक subset के लिए least element exist करेगा जबकि यदि आप सारे integers को ले लें यानि सभी integers का set आप लें तो यह well ordered नहीं होगा क्योंकि इसके एक subset यानिकि negative integers का set दिया अप लें उसके लिए कोई भी least element exist नहीं करेगा Topological sorting कई बार computation के उद्देश से partial order set के elements को order देने की आवश्यक्ता होती है अता किसी partial ordering को total ordering बनाने को हम Topological sorting कहते हैं यहाँ पर example में दिया आप देखें तो least element से हमने ordering शुरू की है क्योंकि B के दो immediate successor हैं C तथा D अता C तथा D का order आपस में आप बदल सकते हैं इस प्रकार हम दो Topological sorting पाते हैं जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं आइसोमोर्फिसम दो पोसेट्स P तथा P1 आइसोमोर्फिक होंगे यदि दोनों के बीच में 1-1 on to mapping exist करती हो तथा elements का order preserve हो अर्थात यदि A B को P में प्रिसीट करता हो तो F A F B को P1 में प्रिसीट करता हो जैसा कि यहां पर आप दो आइसोमोर्फिक पोसेट्स देख रहे हैं Lattice कोई पोसेट Lattice कहलाता है यदि हर एक पेर के लिए Least Upper Bound तथा Greatest Lower Bound exist करता हो Greatest Lower Bound को हम meet भी कहते हैं उसे end से denote करते हैं तथा Least Upper Bound को हम join भी कहते हैं इसे और से denote करते हैं उदारण के लिए किसी भी सेट का Power Set सबसेट के Relation के साथ यदि आप लें तो वहाँ Lattice होगा Lattice की कुछ Properties हम यहां पर डिसकस करेंगे यदि L कोई Lattice हो तथा A, B, L के Elements हो तो पहला A precedes A और B इसे प्रूब करने के लिए हमें पता है A और B Least Upper Bound होता है तथा A और B दोनु से ओर्डर में यहां उपर होगा अथा आप लिख सकते हैं A precedes A और B क्योंकि A और B Least Upper Bound है इसका मतलब है Upper Bound है Upper Bound का मतलब हमेशा A और B से ओर्डर में उपर है डिरेक्ट आप Definition से ऐसा लिख सकते हैं सेकिन A and B precedes A हमें पता है कि A and B greatest lower bound होता है यहां A तथा B दोनु से ओर्डर में नीचे होगा क्योंकि lower bound है lower bound का मतलब A और B दोनु से बहो ओर्डर पे नीचे होना है अता आप लिख सकते हैं कि A and B precedes A थर्ड A और B equal to B if and only if A precedes B यह bi-conditional है अता एक बार हम LHS को लेंगे तथा RHS प्रूब करेंगे फिर RHS को लेकर LHS को प्रूब करेंगे माना कि A और B equal to B हमें पता है A precedes A और B definition के अनुसार अता यहां पर A और B equal to B रखने पर जो की दिया हुआ है हमें A precedes B मिलेगा उना माना A precedes B अर्थात B A के लिए अपर बाउंड है क्योंकि हर कोई element अपने आपका अपर बाउंड भी है अता B swim B के लिए अपर बाउंड होगा अब हम यहां कह सकते हैं कि B A तथा B दोनों के लिए अपर बाउंड है क्योंकि A और B A तथा B का लिस्ट अपर बाउंड है इसलिए A और B precedes B अब क्योंकि A और B लिस्ट अपर बाउंड है तो B precedes A और B होगा हमारे पास A और B precedes B तथा B precedes A और B अब होगा इन दोनों के लिए आप देखें और इसमें anti-symmetric law के लिए आप प्रयोग करें इन दोनों से हमें A और B equal to B मिलेगा इसी प्रिकार हम बाकी की properties भी प्रूप कर सकते हैं यहां में ध्यान देना है जब भी हमें दो किसी चीजों को equal दिखाना है जैसे कि पूरवता कि A और B equal to B तो हमें left-hand side में जो भी दिया हुआ है उसे यह दिखाना कि वहाँ precede करता है right-hand side को और right-hand side में जो आपको दिया गया है वहाँ precede करता है left-hand side को इस प्रकार से फिर इसमें आप anti-symmetric law का प्रयोग करेंगे तो आपको मिलेगा left-hand side equal to right-hand side अब हम विभीन प्रकार के lattices देखेंगे distributive lattice कोई lattice distributive कहलाएगा यह दिवह distributive law को follow करता है अर्थाथ x और y and z equal to x और y bracket में and x और z तथा x and y और z bracket में equal to x and y यह आपने bracket में ले लिया और x and z इसका उधारन यह दिलें तो power set s जहां s a, b, c हो subset के relation के साथ distributive lattice होगा जिसे आप verify कर सकते हैं bounded lattice कोई lattice bounded होगा यदि उसमें greatest तथा least element हो सामानित है greatest element को 1 तथा least element को हम 0 से denote करते हैं यदि x l का कोई element हो तो x और 0 equal to x x और 1 equal to 1 x and 0 equal to 0 तथा x and 1 equal to x होगा यहाँ पर 0 और 1 जहां दिजेगा 0 least element के लिए लिखा हुआ है और 1 greatest element के लिए लिखा हुआ है दिएगे अलग-अलग पोसेट्स में 0 और 1 की values अलग-अलग हो सकती है उधारां के लिए लेटिस लेते हैं l 1, 2, 5, 10 relation इसमें लिए है divide का यह इस relation के साथ में bounded lattice बनाएगा इसका यदि आप देखेंगे तो इसका जो greatest element है वह 10 है और least element 1 है complement इने bounded lattice यदि l एक bounded lattice हो तथा 1, 0 उसके greatest least element हो तो किसी element x का complement x- होगा यदि x और x- equal to 1 तथा x and x- equal to 0 अर्थात किसी element x का complement निकालने के लिए आपको ऐसा element x- निकालना है जो इन दो dv conditions को satisfy करता हो किसी एक element के एक से ज्यादा भी complement हो सकते हैं तथा यह जरूरी नहीं यह हर एक element का complement exist करें पूरू के ही example को लें तो 2 तथा 5 एक दूसरे के complement हैं तथा 1 वा 10 एक दूसरे के complement हैं complemented lattice कोई bounded lattice complemented lattice कहलाएगा यदि हर एक element का complement exist करता हो उदारन के लिए power set PS जहाँ S equal to A, B, C हो subset के relation के साथ complemented lattice है पूरू की तरह ही यहाँ पर आप हर एक element के complement को निकाल सकते हैं इस लेक्चर में हमने partial order relation हासे डाइग्राम पूसेट की विवन elements linear क्ता well ordered set lattice तथा उसकी properties और प्रेवन प्रकार की lattices देखें अगले लेक्चर में हम algebraic structure सीखेंगे